So guys welcome to Play Console. आज बात करेंगे Black Myth Wukong के बारे में, क्योंकि ये गेम इंटरनेट पर काफ़ी ज़्यादा सर्कुलेट हो रहा है। यहाँ पे इस गेम की काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ें हो रही हैं, अप्रिसिएशन काफ़ी ज़्यादा मिल रहा है इस गेम को और मिलना भी चाहिए, क्योंकि इसका गेम प्ले जो लॉन्च हुआ है थर्टीन मिनट का, वो मुझे बहुत ज़बरदस्त लगा है, mind blowing लगा है। मैंने जब फर्स्ट टाइम इसका गेम प्ले देखा तभी मुझे समझ में आ गया ये गेम टोटली नेक्स्ट जनरेशन है, क्रॉस जनरेशन पे ये आने की कोई चांस नहीं है। तो इस वीडियो में मैं डिटेल में सारी चीज़ें बताऊंगा Black Myth Wukong के बारे में, तो मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को एक लाइक कर दें। Black Myth Wukong एक चाइनीज डेवलपर studio की तरफ से बनाया हुआ गेम है जिसका नाम है Game Science studio. ये काफ़ी स्मॉल डेवलपर्स हैं और इन्होंने ये गेम को बनाया है, उनके लिए ये AAA title है। और मैं आपको ये चीज़ कंफर्म कर दूं कि ये जो AAA title उन्होंने बनाया है ये अब तक के सभी current establish AAA title से फार बेटर है। इसके graphics और visual quality current AAA title game से फार बेटर है। ये नया स्टूडियो है, first time Game Science studio ने इतना बड़ा AAA title बनाया है, वो भी पूरी तरीके से टोटली next gen game बनाया है। यहाँ पे इस गेम में बहुत सारी एबिलिटीज़ और स्किल्स भी दी गई हैं। Black Myth Wukong का जो मेन थीम है वो चाइनीज़ माइथोलॉजी पर बेस्ड है। यहाँ पे आपने ड्रैगन बॉल जी पे देखा होगा जब कैरेक्टर्स जो हैं जैसे गोकू, वजीटा, ये सारे कैरेक्टर्स एप में ट्रांसफॉर्म हो सकते थे, एक बड़े एप में ट्रांसफॉर्म हो सकते थे, तो वैसा ही कुछ इसमें भी दिखाया गया है। आप एप्स में ट्रांसफॉर्म हो सकते हैं और यहाँ पे 72 ट्रांसफॉर्मेशन दिए गए हैं। यहाँ पे 72 ट्रांसफॉर्मेशन इसीलिए कहा जा रहा है क्योंकि चाइनीज़ में 72 ट्रांसफॉर्मेशन भी होते हैं, तो इसीलिए यहाँ पे आपको 72 ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिलेंगे इस गेम में, जो कि बहुत ज़बरदस्त बात है। यहाँ पे इस गेम में बहुत सारे स्किल्स भी दी गए हैं, जैसे फ्रोजन एनिमी, यहाँ पे एनिमी को फ्रोज कर दिया जाता है, उसके बाद आप अपना चार्ज अटैक भी यूज़ कर सकते हैं एनिमी के ऊपर। और भी बहुत सारे एबिलिटीज़ और स्किल्स दी गई हैं। आप अगर इस 30 मिनट के गेम प्ले को पूरा देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये गेम कैसा है। मैंने फर्स्ट टाइम जब इस गेम को देखा तभी मैं समझ गया था ये एक next gen game है, क्योंकि यहाँ पे जो एक बॉस फाइट मैंने देखा, हेरी एप होता है, उससे बॉस फाइट था, तो उस ऐप का मुझे हेयर क्वालिटी जो था वो बहुत अच्छा लगा। यानी कि करंट जनरेशन कंसोल्स में वैसा हेयर क्वालिटी नहीं दिया जा सकता, तो वो टोटली नेक्स्ट जनरेशन था। और बाकी आप अगर फायर्स के पार्टिकल इफेक्ट को देखेंगे तो वहाँ पे भी आपको काफ़ी रियलिटी लगेगी, जो कि करंट जनरेशन कंसोल्स के गेम में नहीं लगती है। तो मेरे अकॉर्डिंग ये गेम टोटली ज़बरदस्त बनाया गया है, नो डाउट। और ये गेम सकीरो वाइब्स देता है थोड़ा, डेफिनेटली सकीरो इन्वायरमेंट थोड़ा है इस गेम में, क्योंकि ये चाइनीज़ डेवलपर का गेम है, तो आपको सिमिलर इन्वायरमेंट देखने को मिलेगा, लेकिन graphics, visual quality, game play mechanics totally different है। और ये टोटली next gen game है जो कि लॉन्च होने वाला है 2022 के बाद। इसकी कोई भी डेट कंफर्म नहीं हुई है, बस एक ट्रेलर रिवील किया गया था जो कि काफ़ी वायरल भी हुआ है। ये गेम डेफिनेटली 2022 के बाद लॉन्च होगा, उससे पहले लॉन्च होने वाला नहीं है। और बहुत ज़्यादा चांसेस है कि इस स्टूडियो को सोनी या एक्सबॉक्स कोई भी अप्रोच कर सकता है फ्यूचर प्रोजेक्ट्स के लिए, क्योंकि इस बार जो काम देखा गया है इस स्टूडियो का, छोटे स्टूडियो का, बहुत ज़बरदस्त देखा गया है। तो इसे देखने के बाद मेरे ख्याल में सोनी या एक्सबॉक्स इसे हायर कर सकता है अपने फ्यूचर प्रोजेक्ट्स के लिए। तो ये एक बहुत बड़ी बात है क्योंकि एक छोटे डेवलपर के स्टूडियोज़ ने बहुत ज़बरदस्त काम किया है। यहाँ पे सारे current establish triple A titles को इसने पीछे कर दिया है। यहाँ पे गेम प्ले में काफ़ी लोग अप्रिसिएशन दे रहे हैं इसे, क्योंकि गेम प्ले इसका वाकई में काफ़ी अच्छा है और जिन्होंने सकीरो वगैरह खेला है उन्हें ये गेम डेफिनेटली पसंद आएगा और मुझे भी डेफिनेटली ये पसंद आया है क्योंकि ये गेम बनाया ही अच्छा गया है। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये गेम कैसा लगा है Black Myth Wukong, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है Black Myth Wukong के बारे में तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आने वाली मेरी सारी अपकमिंग गेमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, टिल then take care.